रेलवे ग्रुप डी plus NTPC के लिए भी बहुत हेल्पफुल रहेगा। एनटीपीसी का तो डेट आ चुका है, उसके लिए मैं ज़्यादा आपको हेल्प नहीं कर सकता, पर आने वाला एग्जाम जो ग्रुप डी है उस उसके लिए काफ़ी टाइम है, उसमें अच्छे से प्रिपरेशन कर सकते हैं। इसमें हम लोग क्या करेंगे, बाय चैप्टर बाय चैप्टर चलेंगे, प्लस एग्जाम में प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हुए चलेंगे। ठीक है, हम लोग फर्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे square root और cube root से। ठीक है, चलिए पहला क्वेश्चन हम लोग लेते हैं square root cube root का। एग्जाम में जो भी क्वेश्चन आता है वो हमेशा दो तरीके से बनाया जाता है, एक लॉन्ग एक शॉर्ट। हम लोग लॉन्ग शॉर्ट दोनों लेते हुए चलेंगे। जिस क्वेश्चन को अगर हम तरीके से बनाएंगे उसमें देखना हम कितना समय लगता है, इसको हम चंद मिल सेकेंडों में इसको हम सॉल्व कर सकते हैं। उसके लिए कुछ रूल है, कुछ लॉजिक है, मैं आपके साथ शेयर करूंगा, बस उसको अप्लाई करना है। इसके लिए हम लोग को ज़्यादा पढ़ने की जरूरत भी नहीं है, सिर्फ गुना भाग जोड़ने घटाने जो जानता है वो भी इसको बना सकता है। ठीक है, चलिए पहला क्वेश्चन है, एक्स, एक्स का वैल्यू एक्स इक्वल टू लिखा हुआ root thirty plus root thirty plus root thirty. इस सिंबल का मतलब होता है इन्फिनिटी, ये इन्फिनिटी तक दिया हुआ है। इसको हम लोग सॉल्व कैसे करेंगे, पहले इसको हम लोग लॉन्ग बनाएंगे, फिर इसका हम लोग शॉर्ट देखेंगे, शॉर्ट में इसको कैसे बनाया जा सकता है। लॉन्ग बनाने का रूल है, एक थर्टी बाकी सबको हम लोग एक्स मान सकते हैं, और दूसरा कोई भी संख्या अगर रूट में रहे तो रूट को कैसे हटाया जाता है। अभी कोई भी संख्या रूट में है, अगर बोथ साइड स्क्वायर कर देने से रूट हट जाता है, तो सबसे पहले मैं इस रूट को हटाऊंगा। स्क्वायरिंग बोथ साइड करके मैं इसका रूट को हटा दूंगा। X square root under thirty plus x का होल स्क्वायर। अब ये मेरा वैल्यू बन जाएगा x square equal to thirty plus x. इस इस इक्वेशन को थोड़ा अरेंज कर लेते हैं हम लोग। एक्स स्क्वायर है, एक्स को इधर ले आएंगे, प्लस इधर आके क्या बन जाएगा माइनस एक्स, ये थर्टी आपका प्लस में इधर आके क्या बन जाएगा minus thirty equal to zero. अब इसको हम लोग फैक्टर करने सीखेंगे। ऐसे फैक्टर करने तो सबको आता ही होगा, और जिनको नहीं होगा बेसिक प्रॉब्लम होगा, बहुत जल्दी मैं एक नेक्स्ट वीडियो लेके आऊँगा जिसमें शॉर्ट फैक्टर करना, एलसीएम एचसीएफ ये सब कैसे निकाला जाता है वो सारा चीज़ मैं डील कर दूंगा। ठीक है, बाकी थोड़ा सा समझ लीजिए, फैक्टर करने का रूल है कि फर्स्ट वाले को लास्ट वाले से गुना करते हैं, बीच वाले को ऐसा तोड़ते हैं कि गुना भाग कर जोड़ने घटाने से माइनस एक्स आ जाए और गुना करने से थर्टी आ जाए। ठीक है, तो इसको आप किसमें किसमें फैक्टर कर सकते हैं, आप इसको फैक्टर कर सकते हैं x square minus six x plus five x minus thirty बराबर जीरो। इस पर दो दो का पेयर ले लेते हैं, x square minus six x plus five x minus thirty equal to zero. अब देखना इसमें क्या कॉमन आएगा। देखिए एक्स यहाँ भी है, एक्स यहाँ भी, इसमें हम एक्स को कॉमन ले सकते हैं। इसमें क्या कॉमन आएगा, एक्स यहाँ पर यहाँ नहीं है, पर फाइव से ये भी कटता है, फाइव से ये भी कटता है, हम फाइव को कॉमन ले सकते हैं। अगर दोनों में सेम सेम वैल्यू आ गया, समझिए आप सही जा रहे हैं, कहीं गलत नहीं कर रहे हैं। इसको इसमें दोनों में से किसी एक को लिखेंगे हम लोग, बाकी जो कॉमन लिए उसको एक जगह लिखेंगे।
यहाँ x का वैल्यू हमको दो मिलेगा, एक नेगेटिव एक positive. X minus six equal to zero, तो x equal to answer हमेशा जो पॉजिटिव में आएगा वही इसका आंसर होगा। तो x का वैल्यू निकल गया प्लस सिक्स। ये एक तरीका था बनाने का। इस क्वेश्चन को हमको इतना समय दिए, इतना लाइन में हम सॉल्व किए तब जाके क्वेश्चन बना। इसको हम लोग चंद सेकेंडों में भी सॉल्व कर सकते हैं, बस सिर्फ गुना भाग टेबल जोड़ घटा ये सब आना चाहिए, ठीक है। इसको दूसरे तरीके से कैसे सॉल्व करेंगे, सिर्फ क्वेश्चन को देखना है, बस फैक्टर करने के लिए आना चाहिए सिर्फ आपको। बस थोड़ा सा इसमें दिमाग लगाना है कि थर्टी को ऐसे दो नंबर में फैक्टर कीजिए जो इंटू करने से थर्टी आ जाए और दोनों में एक का डिफरेंट होना चाहिए। आपके सामने सिर्फ एक ही ऑप्शन है, इसको सिक्स और फाइव में ही तोड़ सकते हैं, दूसरा कोई ऑप्शन नहीं है, ठीक है। अब ये आपका ये भी ध्यान देना केस कौन सा है, ये नेगेटिव केस है या पॉजिटिव केस है। अगर पॉजिटिव केस है तो बड़ा नंबर को हम लोग पॉजिटिव कर देंगे, अगर नेगेटिव के सॉरी दूसरा नंबर ऑटोमेटिक क्या हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा। तो मेरा आंसर कितना हो गया, प्लस सिक्स। मैं इतना भी सॉल्व करके मैं आंसर ला सकता हूँ, या फिर इसको हम दो सेकंड एक सेकंड में भी आंसर ला सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख सकता हूँ एक इसी तरह पॉजिटिव केस का ही क्वेश्चन है, root under fifty six plus fifty six, इसको सॉल्व करना है। इसको ऐसा फैक्टर कीजिए कि इंटू करने से फिफ्टी सिक्स आए और एक का अंतर होना चाहिए। तो आपका ये सेवन इंटू एट में जाएगा, एक का अंतर भी है। और केस कौन सा है, पॉजिटिव केस है, तो बड़ा नंबर पॉजिटिव, जो बच गया सो नेगेटिव, आंसर हमेशा पॉजिटिव। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि नेगेटिव में अगर आएगा तो कैसे बनाएंगे उसको। अब इसको फैक्टर करना, सेवेंटी टू को ऐसे दो नंबर में फैक्टर करना है जो इंटू करने से सेवेंटी टू आए और दोनों में एक का डिफरेंट होना चाहिए। इसमें भी आपके सामने एक ही ऑप्शन है, एट इंटू नाइन। ये कौन सा केस है, नेगेटिव केस है, तो बड़ा नंबर नेगेटिव हो जाएगा, जो बच गया पॉजिटिव। हमेशा हमको ध्यान देना है आंसर जो होगा हमेशा पॉजिटिव वाला ही होगा, ठीक है। देखिए एग्जाम इस टाइप का क्वेश्चन बनाने के लिए हम लोग को बस थोड़ा सा ध्यान देना है। थोड़ा सा क्या ध्यान देना है, अगर प्लस वाला केस है यानी ये पॉजिटिव केस है, जब भी इसको फैक्टर करेंगे तो बड़ा नंबर जो भी होगा फैक्टर का वो आपका पॉजिटिव होगा, दूसरा ऑटोमेटिक नेगेटिव हो जाएगा। ये क्या है, नेगेटिव है, इसमें भी क्या ध्यान देना है, नेगेटिव केस में बड़ा नंबर को हमेशा नेगेटिव रखना है, ठीक है, जो दूसरा ऑटोमेटिक पॉजिटिव, आंसर हमेशा पॉजिटिव वाला होता है। इसको आपको माइंड में सेट कर लेना है कि आंसर हमेशा पॉजिटिव वाला होगा। आप लोग कहीं नोट करके लिख लीजिएगा कि जब भी इस टाइप का क्वेश्चन बनाएंगे पॉजिटिव केस जो रहेगा सबसे पहले हमको फैक्टर करना है, एक का डिफरेंट होना चाहिए। उसके बाद पॉजिटिव केस में बड़ा नंबर हमेशा पॉजिटिव, और दूसरा नेगेटिव केस में बड़ा नंबर हमेशा नेगेटिव, आंसर हमेशा पॉजिटिव वाला होगा। ये आपको कहीं नोट डाउन करके लिख लीजिए, आंसर हमेशा पॉजिटिव होगा। चलिए नेक्स्ट टाइप का क्वेश्चन अब देखेंगे हम लोग। इसी टाइप में एक टाइप और है, जैसे बहुत सारा नंबर का हम लोग फैक्टर कर सकते हैं, इसमें एक का डिफरेंट होना चाहिए। ऐसा बहुत सारा नंबर है जिसमें एक का डिफरेंट नहीं होता, उसको हम लोग कैसे फैक्टर करेंगे, उसको हम लोग कैसे बनाएंगे।
एक एग्जाम्पल देखते हैं, इस टाइप को कैसे क्वेश्चन को कैसे बनाएंगे। क्वेश्चन का पैटर्न सेम है, बस हम थ्री को ऐसे कोई एक नंबर में हम नहीं तोड़ सकते हैं जिसको इंटू करने से थ्री आना चाहिए और एक का डिफरेंट हो, इसका हम लोग फैक्टर नहीं कर सकते हैं, ठीक है। अब जिसका फैक्टर हम लोग नहीं कर सकते हैं उस टाइप का क्वेश्चन क्या करेंगे, एग्जाम में कैसे बनाएंगे, तो इसका भी तरीका है, इसको भी हम लोग सेकेंडों में सॉल्व कर सकते हैं, थोड़ा सा दिमाग लगाना है। देखिए जब भी जि, जिस क्वेश्चन के नंबर का फैक्टर नहीं होगा उसका ऑप्शन कुछ इस तरह दिया हुआ रहेगा। आपको हमेशा एक्स का वैल्यू निकालना है, आपसे ऑप्शन में दिया हुआ रहेगा एक्स का वैल्यू वन से बड़ा है, दो से छोटा है, या आपका ऑप्शन दिया हुआ रह सकता है एक्स का वैल्यू दो से बड़ा तीन से छोटा है, या आपका ऑप्शन हो सकता है एक्स का जो वैल्यू है तीन से बड़ा चार से छोटा है, या आपका एक ऑप्शन रह सकता है कि एक्स का जो वैल्यू चार से बड़ा और पाँच से छोटा है, या फिर ज़्यादा से ज़्यादा नन ऑफ दिस देगा, ठीक है। जब भी जिस क्वेश्चन का फैक्टर नहीं होगा उसका भी पूछने का एक तरीका है, उसका ऑप्शन कुछ इस तरह दिया हुआ रहेगा। इस क्वेश्चन को समझिए, इस नंबर को हम लोग फैक्टर नहीं कर सकते हैं, तीन को ऐसे दो नंबर में हम तोड़ नहीं सकते, ये ओड नंबर है तो इंटू करने से थ्री आए और एक का डिफरेंट होना चाहिए, ठीक है। तो इसका ऑप्शन किस तरह दिया हुआ रहेगा, एक से बड़ा दो से छोटा, दो से बड़ा तीन से छोटा, तीन से बड़ा चार से छोटा। इसका कोई परफेक्ट आंसर नहीं आता, इसका आंसर पॉइंट में आता है। चलिए इसको सॉल्व करते हैं अब। तो जब भी इस टाइप का क्वेश्चन आए फैक्टर जिसका ना हो, हमको आगे बढ़ जाना है। चलिए हम लोग तीन का फैक्टर नहीं कर सके, हम लोग चार का फैक्टर करके देखते हैं। चार का आप फैक्टर कर सकते हैं, टू इंटू टू होता है, पर इसमें एक का डिफरेंट नहीं है, इसलिए मेरा आंसर नहीं होगा, आगे बढ़ जाएंगे। हम लोग पाँच में फाइव में ट्राई करेंगे, इसको भी हम लोग फैक्टर नहीं कर सकते हैं। अब लास्ट हम सिक्स तक जाएंगे, हम लोग सिक्स का फैक्टर कर सकते हैं। सिक्स का जब फैक्टर करेंगे, ये टू और थ्री, एक का डिफरेंट भी है, दोनों को गुना करने से छः भी आ जा रहा है, एक का अंतर भी है। हमको एक्स का मान निकालना है। ये दो से बड़ा तीन से छोटा, ये ऑप्शन में कहाँ नजर आ रहा है, तो दो नंबर में, तो इसका आंसर हो गया। चलिए इस टाइप का एक क्वेश्चन और देख लेते हैं। इसका फैक्टर करना है, ट्वेंटी एट का भी हम लोग फैक्टर नहीं कर सकते, इसमें एक का डिफरेंट होगा, तो हम लोग थोड़ा आगे बढ़ जाएंगे, ट्वेंटी नाइन में ट्राई करेंगे, ये भी प्राइम नंबर है, इसका एक ही फैक्टर होगा। थर्टी में चले जाएंगे, थर्टी का हम लोग फैक्टर कर सकते हैं, ये फाइव इंटू सिक्स में फैक्टर होगा, तो एक्स का मान हो गया पाँच से बड़ा छः से छोटा, इसका आंसर हो गया। अब इसी में नेक्स्ट टाइप बनाते हैं, क्वेश्चन सेम है पर ये प्लस माइनस में नहीं, ये इंटू में रहेगा, ठीक है। क्वेश्चन है रूट के अंदर ट्वेल्व, रूट के अंदर ट्वेल्व, ये भी इन्फिनिटी टर्म के लिए है, तो इसमें प्लस माइनस नहीं है, इसका मतलब क्या है, इंटू है। इसको हम लोग कैसे बनाएंगे, इसका बनाने का तरीका क्या है, इसमें भी ध्यान देना, इसमें भी दो तरह का क्वेश्चन आता है।
देखिए क्वेश्चन देखने में दोनों सेम लग रहा है, पर डिफरेंट क्या है, ये पूरा आपका इन्फिनिटी तक है, ये आपका काउंटेबल है। दोनों का आंसर सेम नहीं होगा, दोनों का आंसर अलग अलग होता है। एग्जाम में इस चीज़ पे खास ध्यान दीजिएगा, वो क्वेश्चन इन्फिनिटी तक रहना चाहिए, ठीक है। अब इसका बनाने का तरीका देखते हैं, लॉन्ग और शॉर्ट दोनों बनाएंगे। पहले लॉन्ग बनाएंगे, इसका भी बनाने का सेम तरीका है। जैसे x है रूट ट्वेल्व, बाकी सबको x मान लेना है, बाकी रूट हटाने का सेम एक ही रूल है, स्क्वायरिंग बोथ साइड, ये बन जाएगा एक्स स्क्वायर ट्वेल्व का होल स्क्वायर, तो x square equal to twelve x. यहाँ से x का मान निकालना है, यहाँ x है यहाँ एक्स स्क्वायर, इससे क्या होगा, ये स्क्वायर हट जाएगा, तो x का मान कितना आया ट्वेल्व। अब इसको हम लोग सेकेंड मेथड से कैसे बनाएंगे, बस हम देख रहे हैं हम इतना सॉल्व किए तो मैं लास्ट में मेरा आंसर कितना आ रहा है ट्वेल्व। अब क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है ट्वेल्व, तो हमको ध्यान देना है जब भी इस टाइप का क्वेश्चन इनटू में आए, आई इन्फिनिटी तक रहे, तो इसको बनाने का कोई ज़रूरत नहीं है, जो क्वेश्चन में लिखा हुआ रहेगा वही इसका आंसर होगा। इसका आंसर ट्वेल्व हो गया। इस टाइप का एक और क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग। रूट के अंदर इलेवन है फोर टाइम, इसका भी वैल्यू इन्फिनिटी तक है, इसका भी आंसर क्या होगा, इसको हमको बनाने का जरूरत ही नहीं है, जो क्वेश्चन में दिया हुआ रहेगा वही इसका आंसर होगा। चलिए इसी में नेक्स्ट टाइप देखते हैं हम लोग कि अगर जो काउंटेबल रहेगा उसको कैसे बनाएंगे। मैं दो क्वेश्चन आप लोग के सामने लेके आया हूँ, ठीक है। एक x का वैल्यू है रूट अंडर एट आपका फोर टाइम है, एक और क्वेश्चन है ये भी आपका सेम है, ये भी फोर टाइम है, तो दोनों में डिफरेंट क्या है, ये क्वेश्चन आपका इन्फिनिटी टर्म तक है और ये आपका काउंटेबल है। इसका आंसर तो आठ होगा, सबको पता है, पर इसका आंसर क्या होगा, इसको हम लोग कैसे बनाएंगे, चलिए इसको आप सॉल्व करने सीखते हैं हम लोग। सबसे पहले आप लोगों को पता रहना चाहिए कोई भी संख्या अगर रूट में रहे, रूट का कुछ ना कुछ वैल्यू होता है, ठीक है। रूट का वैल्यू वन बाई टू होता है। कोई संख्या के ऊपर में रूट डालिए या संख्या के ऊपर में वन बाई टू लिखिए, बात बराबर है। चलिए इसको हम सॉल्व करते हैं। हम लिख सकते हैं इस एट के ऊपर में एक बार वन बाई टू है, फिर इंटू का साइन है, इस एट के ऊपर में दो बार वन बाई टू हो जाएगा, इसके ऊपर में तीन ठो रूट है, तीन बार वन बाई टू हो जाएगा, इस एट के ऊपर में चार बार रूट है तो चार बार वन बाई टू हो जाएगा।
अब इसको थोड़ा सा सॉल्व कर लेते हैं, सिंप्लीफाई कर लेते हैं। इसके ऊपर में हाफ हो गया, इसका वैल्यू हो जाएगा वन बाई फोर, इसका वैल्यू हो जाएगा एट पर पावर वन बाई एट, इसका वैल्यू हो जाएगा एट पर पावर वन बाई सिक्सटीन। ये भी आप लोगों को पता रहना चाहिए, कोई भी संख्या जिसका बेस सेम हो और पावर अगर अलग अलग रहे इसको हम लोग जोड़ करके लिख सकते हैं। ठीक है, यही कॉन्सेप्ट हमको यहाँ पे लगाना है। सबका बेस सेम है, सिर्फ पावर अलग अलग है, इसको हम लोग प्लस कर सकते हैं। इसका लेना है एलसीएम। अब दो चार आठ छः सोलह का एलसीएम कितना होगा, सोलह ही होगा। दो से काटेंगे आठ बार में, चार से काटिएगा चार बार में, एट से काटेंगे दो बार में, वन। इसका आंसर हो गया एट पर पावर फिफ्टीन बाई सिक्सटीन। ठीक है, एक तरीका है बनाने का, ये बाय कॉन्सेप्ट है। इसको भी हम लोग शॉर्ट में बना सकते हैं, इसमें थोड़ा टाइम ज़्यादा देना पड़ेगा, कैलकुलेशन ज़्यादा करना पड़ा, पर ये सब क्वेश्चन को भी हम लोग एक सेकेंड दो सेकेंड में बना सकते हैं। इसके लिए क्या है, एक छोटा सा फार्मूला है जिसको आपको याद रखना है। टू पर power n, n equal to number of time. Question में कुछ भी रहे, हमेशा फार्मूला में लोग टू यूज करेंगे। क्वेश्चन में कुछ भी दिया रहे, हम लोग फार्मूला में सिर्फ टू यूज करना है। तो सबसे पहले टू लिखेंगे। अब क्वेश्चन में एन का वैल्यू हमको यहाँ से पता चलेगा कितने टर्म के लिए दिया हुआ है। तो एक दो तीन चार, तो इसका वैल्यू हो जाएगा फोर। अब दो पर दो पर पावर फोर मतलब क्या, दो को चार बार गुना करना, दो दूनी चार और आठ सोलह। जो भी इंटू करके आएगा अपने मन से उसमें एक कम कर देना है। इसको हम लोग ऊपर में लिखेंगे। हमारे बेस में क्या दिया हुआ है, हमारे बेस में एट दिया हुआ है, तो इसका आंसर एट पर पावर फिफ्टीन बाई सिक्सटीन हो जाएगा। आप इस तरह बनाइएगा, लॉन्ग बनेगा, इसको भी एक सेकेंड दो सेकेंड में बना सकते हैं। थोड़ा सा कॉन्सेप्ट है, माइंड में रखना चाहिए। एक एग्जाम्पल और देख लेते हैं इस तरह का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं इसी टाइप का। रूट के अंदर आपका ट्वेल्व है फाइव टाइम। इसको सॉल्व क्या करेंगे, कैसे करने का तरीका है, सबसे फार्मूला मेरा वही है, टू पर power n, n equal to number of time. इस चीज़ को अच्छे से याद रखना है, एक छोटा सा फार्मूला, इससे बड़े बड़े क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। टू मेरा फार्मूला में है, एन का वैल्यू काउंट कर लीजिए, एक दो तीन चार पाँच, एन का वैल्यू फाइव हो गया। इसको पाँच बार गुना करेंगे तो दो दूनी चार, आठ, सोलह, बत्तीस। जो भी इंटू करके आएगा इसे एक कम करके ऊपर में लिखेंगे, बाकी जो बेस में मेरा है ट्वेल्व लिख देंगे। इस टाइप का क्वेश्चन square root में भी आता है, cube root में भी आता है, उसको भी आसानी से हम लोग बना सकते हैं। चलिए एक cube root का भी एग्जांपल देख लेते हैं हम लोग।
X equal to cube root के अंदर थर्टीन है, ये थ्री टाइम है, इसको कैसे सॉल्व करेंगे हम लोग? जिस तरह स्क्वायर का वैल्यू होता है वन बाई टू, उसी प्रकार क्यूब का वैल्यू जो होता है ये वन बाई थर्ड होता है। तो सबसे पहले हमको देखना है इस थर्टीन के ऊपर में एक बार क्यूब है तो तेरह के ऊपर में वन बाई थ्री हो गया, इंटू इस थर्टीन के ऊपर में दो cube root है, इसके ऊपर में तीन cube root है। सबको सिंप्लीफाई कर लिए, इसको प्लस कर देना है, एलसीएम लेंगे ट्वेंटी सेवन आएगा, दो से तीन से कट गया नौ बार में, तीन बार में, एक बार में, तो थर्टीन के ऊपर में nine plus three twelve plus thirteen by twenty seven हो जाएगा। ये एक बनाने का तरीका हो गया, इस पर भी थोड़ा टाइम लगता है, इसको भी हम लोग cube root का रहे square root को सबको हम आसानी से बना सकते हैं, छोटा छोटा फार्मूला यूज करके ये सब क्वेश्चन को आसानी से बना सकते हैं। चलिए एक क्वेश्चन और देखते हैं, इसको शॉर्ट में कैसे बनाएंगे। इसके लिए फार्मूला हो गया थ्री पर power n, n equal to number of time. अब इसमें देखना है हमको एन का मान कितना दिया हुआ, तो एक दो तीन, तो एन का मान हो गया थ्री। अब थ्री को थ्री बार इंटू करेंगे हम लोग, इसका वैल्यू हो जाएगा ट्वेंटी सेवन। इसमें ध्यान क्या देना है, इसके ऊपर में हम लोग जो भी लिखेंगे हमको जितना इंटू करके आएगा उससे एक कम करके दो से डिवाइड कर देना है। पहले इंटू कर लेना है इसका पावर के अकॉर्डिंग ट्वेंटी सेवन आया, इसके ऊपर में जो भी वैल्यू लिखेंगे हम लोग जितना इंटू करके आएगा उससे एक कम करके दो से डिवाइड देना, इस चीज़ को ध्यान देना है, ठीक है। और हमारा बेस है थर्टीन, वो थर्टीन यहाँ लिख देंगे हम लोग। यानी ये सब क्वेश्चन को भी हम लोग एक लाइन में सॉल्व कर सकते हैं, थोड़ा सा प्रैक्टिस का जरूरत है सिर्फ। एक क्वेश्चन और इसी टाइप का देख लेते हैं। रूट के अंदर इलेवन है आपका, फोर टाइम। बनाने का तरीका छोटा सा फार्मूला है, सबको पता रहना चाहिए। थ्री पर power n, n equal to number of time.
एन का वैल्यू एक दो तीन चार, तीन को चार बार गुना करना है, तीन दिया नौ सत्ताईस इक्यासी। इसके ऊपर में जो भी हमको लिखना है पहले ही बता चुके हैं, जितना भी इंटू करके आएगा एक कम करके दो से भागा दे देंगे। अब मेरा बेस में दिया हुआ है इलेवन, इसका आंसर हो गया इलेवन पर पावर फोर्टी बाई एट्टी वन, ये आपका आंसर हो गया। इस तरह का और भी क्वेश्चन लेके मैं आऊँगा, और भी सारे चैप्टर हैं, सब पे शॉर्ट में एक सेकंड दो सेकंड में सारे क्वेश्चन को बना सकते हैं। इस चैप्टर में और भी क्वेश्चन है अभी छुटा हुआ, उसको मैं बताऊंगा नेक्स्ट वीडियो में। इसके लिए हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।